Dear student, my name is Mohammad Usman Barozai. जैसे कि आप लोग जानते हैं और आप लोगों ने आ, अच्छे कमेंट्स दिए थे और आ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया था, आप लोगों का बे-, बेहद शुक्रिया। सो अभी स्टार्ट करते हैं, आ, CLASS 9 का numerical problem number 4। सो शुरू कर देते हैं। A car is moving with 180 kilometre per hour. एक कार है जो इनिशियल वेलोसिटी से मूव करना शुरू कर देता है, जिसकी इनिशियल वेलोसिटी है 180 किलोमीटर पर आवर, लेकिन ये वेलोसिटी, अ, किलोमीटर पर आवर में दी गई है। इस वेलोसिटी को हम लोग, अ, जब सॉल्व करेंगे तो सबसे पहले इस किलोमीटर पर आवर को चेंज करेंगे मीटर पर सेकेंड। फिर आगे क्या कह रहे हैं, a negative acceleration is produced. A negative acceleration of 10 metre per second square is produced after applying, after applying brakes. ओ, यहां पर तो दो दफा आफ्टर अप्लाइंग, अ, ब्रेक्स लिखा हुआ है, आफ्टर अप्लाइंग एक दफा लिखना है, ठीक। फिर क्या मालूम करना है, what will be its, uh, what will be the distance covered by the car becoming to rest. एक कार है जो इनिशियल वेलोसिटी से मूव करना शुरू कर देता है, कोई कार इनिशियल वेलोसिटी से वो मूव कर रहा है, कोई कार मूव कर रहा है इनिशियल वेलोसिटी से, जिसकी इनिशियल वेलोसिटी है V I is equal to 180 kilometre per hour. 180, ना, मेरी ड्राइंग कितनी अच्छी नहीं है, फिर भी बनाने की कोशिश की। एक कार है 180, अ, किलोमीटर पर आवर से मूव करता है इनिशियल वेलोसिटी से। फिर क्या है हमारे पास, जब ड्राइवर ब्रेक अप्लाई करते हैं डेफिनेटली उस कार की वेलोसिटी डिक्रीज हो जाएगी। जब वेलोसिटी डिक्रीज हो जाएगी it's mean that its acceleration will be negative. So इसके जो एक्सेलरेशन है हमारे पास वो क्या है, minus ten metre per second square. ये माइनस क्यों है, क्योंकि नेगेटिव एक्सेलरेशन है। अच्छा, अ, उसके बाद कितने डिस्टेंस के बाद ये कार रुक जाएगी, कितने डिस्टेंस के बाद ये कार रुक जाएगी, इसका मतलब है कि कितने डिस्टेंस, टोटल डिस्टेंस ये कितना कवर करेगा। इट मींस दैट डिस्टेंस की वैल्यू कैलकुलेट करना है। सो, आते हैं यहां पर, सबसे पहले कैलकुलेशन में हम लोग लिखेंगे डियर स्टूडेंट, सॉल्यूशन में सबसे पहले गिवन डेटा। गिवन डेटा में हमारे पास क्या है, कार मूव कर रहा है, जिसके मैंने कहा था इनिशियल वेलोसिटी से मूव कर रहा है 180 किलोमीटर पर आवर। सबसे पहले इस 1 किलोमीटर पर आवर को, किलोमीटर पर आवर को चेंज करेंगे मीटर पर सेकेंड में। सो लिख लेते हैं 180 मल्टीप्लाइड बाय 1000, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि वन, वन मीटर जो है, 1 किलोमीटर थाउजेंड मीटर के इक्वल। वन मीटर जो है थाउजेंड मीटर के इक्वल है। इसी तरीके से वन आवर जो है थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड सेकेंड्स के इक्वल है। सो हम लोगों ने इसको कन्वर्ट करना है मीटर पर सेकेंड में, तो डिवाइडेड बाय हमारे पास three thousand six hundred, thousand six hundred seconds. क्या करना है, इस डबल जीरो को इस डबल जीरो के साथ कैंसिल आउट करेंगे। सो हमारे पास क्या आ जाएगा, one eighty multiplied by ten, one eighty multiplied by ten divided by thirty six. Thirty six one ज़ा एटीन वन ज़ा एटीन, जीरो एज इट इज, एटीन टू ज़ा थर्टी सिक्स। सो क्या आएगा हमारे पास, ten multiplied by ten divided by two. Ten ten के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, हमारे पास हंड्रेड आ जाएगा और उसको डिवाइड करेंगे टू के साथ। सो टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन, ये जीरो। सो हमारे पास इनिशियल वेलोसिटी आ जाएगी फिफ्टी मीटर पर सेकेंड। ये हमारे पास क्या आएगा, इनिशियल वेलोसिटी, क्योंकि वो किलोमीटर पर आवर में गिवन था, इसको हम लोगों ने कन्वर्ट करना है मीटर पर सेकेंड में। सो हमारे पास वेलोसिटी आ जाएगी। बेटा अगर ये क्वेश्चन में हमारे पास ऑलरेडी अगर मीटर पर सेकेंड में मौजूद है तो इसको कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं है। अगर ये किलोमीटर पर आवर में गिवन है सो इसको कन्वर्ट करना है, क्योंकि इसका जो एस आई यूनिट है वेलोसिटी का वो मीटर पर सेकेंड है। ठीक, इसके बाद क्या है हमारे पास, इसके बाद है हमारे पास एक्सेलरेशन की वैल्यू है। ये हमारे पास सारा गिवन डेटा वो है, गिवन है। इसके बाद क्या है हमारे पास, एक्सेलरेशन माइनस लगाएंगे क्योंकि, अ, negative acceleration you can see इसको कहते हैं। फिर क्या है हमारे पास, क्या चीज़ कैलकुलेट करना है, अ, वेलोसिटी था, अ, एक्सेलरेशन गिवन है, final velocity we know that, क्योंकि कार रुक जाएगा, बिकमिंग टू रेस्ट। सो हमारे पास क्या है, कार रुक जाएगा, रुकने से पहले उसने कितना डिस्टेंस कवर किया। सो ये हमारे पास क्या होगा, इसकी फाइनल वेलोसिटी जीरो मीटर पर सेकेंड आ जाएगी। ये हमारे पास गिवन डेटा है। टू फाइंड क्या करना है, टू फाइंड, टू फाइंड करना है हम लोगों ने डिस्टेंस। ये जो कार डिस्टेंस कवर करेगा एस की वैल्यू कैलकुलेट करना है। सो बेटा यहां पर जगह नहीं है, सो ये, अ, इसको हम लोग मिटा देते हैं। दोबारा रिपीट करता हूं कि एक कार है 180 किलोमीटर पर आवर से स्टार्ट क-, मूव कर रहे हैं, इस किलोमीटर पर आवर को कन्वर्ट करना है मीटर पर सेकेंड में। सो वी नो दैट यहाँ पर मैं लिख चुका हूँ कि 1 kilometre is equal to 1000 metre. इसी तरीके से 1 आवर जो है, घंटा जो है हमारे पास किस चीज़ की इक्वल है, three, uh, 3600 सेकेंड। सो हमारे पास किलोमीटर को हम लोगों ने 1000 लिखा और आवर को हम लोगों ने 3600 सेकेंड्स लिखा। जो, अ, सिंप्लीफिकेशन थी वो कर चुके हैं। फिर हमारे पास क्या है, क्योंकि एक्सेलरेशन की वैल्यू गिवन है, इसके बाद क्योंकि कार रेस्ट में आ जाती है, जब रेस्ट में आती है तो इसकी फाइनल वेलोसिटी जीरो हो जाती है। क्या चीज कैलकुलेट करना है, डिस्टेंस, कितना डिस्टेंस ये कवर करेगा रुकने से पहले। सो, अभी एडिंग दे देंगे, अ, कैलकुलेशन पे आते हैं। वैसे, अ, स्टूडेंट्स हम लोग, अ, आप लोग भी कहेंगे कि सर यहाँ पर भी तो कैलकुलेशन था। यस, क्योंकि ये जो वेलोसिटी थी किलोमीटर पर आवर में थी, इस वजह से ये कुछ कैलकुलेशन करना पड़ी। ठीक, सो कैलकुलेशन में सबसे पहले हम लोग लिखेंगे as we know that. Red colour मैंने यूज किया, अच्छी बात है, मोहब्बत का कलर है। सो, अभी, अ, क्या चीज कैलकुलेट करेंगे, कैलकुलेट करेंगे हम लोग कैलकुलेशन में as we know that Newton's का थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन यूज करेंगे। Third equation of motion second भी यूज कर सकते हैं, लेकिन थर्ड यूज करेंगे, कोई इशू नहीं। थर्ड इक्वेशन हमारे पास two A S is equal to V F square minus V I square. This is the Newton third equation of motion. यहां पर गिवन डेटा में देख ले, हमारे पास एक्सेलरेशन है, यस, डिस्टेंस कैलकुलेट करना है, यस गिवन है, you can say final velocity yes, initial velocity yes. So very easy, put करते हैं, uh, वैल्यूज को, putting the values, putting the values, putting the values, value को पुट करेंगे। सो हमारे पास टू एज इट इज है, फार्मूले का है, एक्सेलरेशन हमारे पास यहां पर माइनस पुट करेंगे 10, और एस तो हम लोगों ने कैलकुलेट करना है। फाइनल वेलोसिटी जीरो, जीरो का स्क्वायर ले ले, जो भी ले ले वो जीरो है, चले हम लोग लिख लेते हैं फिलहाल। और हमारे पास, अ, इनिशियल वेलोसिटी जो हम लोगों ने कैलकुलेट की थी वो हमारे पास है 50, इसका स्क्वायर करेंगे। ठीक। सो अभी क्या करेंगे, यहाँ पर जगह की कमी की वजह से इसको मिटा देते हैं, ये जो शुरू में लिखा था इसको मिटा देते हैं। ठीक डियर स्टूडेंट, इसको हम लोगों ने मिटाया। अभी 10 को, अ, 2 को 10 के साथ, सो हमारे पास आ जाएगा माइनस ट्वेंटी एस को तो हम लोगों ने कैलकुलेट करना है। 0 तो एज इट इज है, 0 कैंसिल हो जाएगा हमारे पास, ये माइनस एज इट इज है। अ, 50 को 2 टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे 2500 के इक्वल आ जाएगा। अगर देखा जाए यहाँ पर भी माइनस का साइन आ रहा है, यहाँ पर भी माइनस माइनस के साथ कैंसिल हो जाएगा। ये हमारे पास चले एक स्टेप कर लेते हैं, twenty S is equal to 2500।
सो एस की वैल्यू यानी डिस्टेंस की वैल्यू कैलकुलेट कर रहा है 2500 डिवाइडेड बाय 20, ये सिफर सिफर के साथ कैंसिल हो जाएगा। सो हमारे पास 250 डिवाइडेड बाय 2, 250 को 2 पे डिवाइड करेंगे, सो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी 125 मीटर, क्योंकि डिस्टेंस है, डिस्टेंस का यूनिट हमारे पास मीटर है। सो कितने डिस्टेंस के बाद ये कार रुक जाएगी, वो जो कार मूव कर रही थी 180 किलोमीटर पर आवर से, सो कितने डिस्टेंस के बाद ये रुक जाएगी? सो बेटा ये कार रुक जाएगी 125 मीटर पर सेकेंड डिस्टेंस कवर करेगी, देन ये कार, अ, स्टॉप हो जाएगी। डियर स्टूडेंट्स, अ, उम्मीद है आप लोगों को ये सोल्यूशन इजी लगेगा। सो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.